हेलो फ्रेंड्स मैं हूं राकेश राब देख रहें अंदर से जब यूटूब चैनल तो फ्रेंड्स आज अपने बात कर रहें कुछ important documents के बारे में जो कि आपका selection हो गया selection होने के बाद में आप document verification करवाने जाते हो किसी भी institute के अंदर तो आपको कौन-कौन से documents की वहाँ पर ज़रूद पढ़ती है तो वो सभी questions है इस वीडियो के अंदर आपन बात करेंगे तो वीडियो को बहुत ही important होने वाला है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share कर देना आपके जितने भी दोस्त हैं सभी दोस्तों के पास में आपके WhatsApp ग्रूप है WhatsApp ग्रूपों के अंदर और आपके पास Facebook है टेलिग्राम है जहां आपके पास जो भी कुछ है social media वहाँ सभी जगया पर आप इसको share जरूर कर दीजेगा तो इसमें अपन बात करेंगे INC verification क्या है बहुत से candidate INC verification के बारे में बात कर रहे हैं तो वो चीज क्या है next है कौन कौन से documents आपको जरूत होगी required होगी next है अपन बात करते हैं क्या medical भी होता है आपका document verification होगा उसके बाद में क्या आपका medical भी होगा next है अगर कोई documents नहीं हो तो verification के time पे आपका क्या होगा या वहाँ पर आप D select हो जाओगे या फिर आपको select माना जाएगा next है कितने time तक extension मिलता है आपको बीच में किसी चीज को जुरूत पढ़ जाती है तो आपको extension के जुरूत होती है तो क्या आपको वहाँ पर extension दिया जाता है या नहीं दिया जाता है क्या आपके पास DNC होना जरूरी है या नहीं है ये सभी question है जो कि मैंने different different type से जो मेरे को मिले है उन सभी का इस video के अंदर आपको जवाब दिया जाएगा तो वीडियो को सुरुशन तक देखते रहना आपको सभी question का one by one आपको response मिलेगा number 1 पर अपन बात करते है documents की तो यहां पर कौन-कौन से documents के आपको need होती है कौन-कौन से documents के आपको required होता है document verification के time पर तो number 1 पर बात करें तो number 1 पर आपके पस में 10th और 12th का आपके पास क्या होना चाहिए मारक्षीट होना चाहिए और शाथ में उनका जो Certificate है वो भी होना चाहिए कुछ हे Candidate है उनका मारक्षीट के साथ में ही Inbuilt है Certificate कुछ हे Candidate है जिनका Certificate अलग से दिया गया है मारक्षीट के तो वो दोनों परकार का आपके पास होना चाहिए नेक्स आपने अगर GNM किया तो GNM की All मारकशीट अगर आपने BSE किया तो BSE की All मारकशीट नेक्स आपने GNM का आपके पास Diploma होना चाहिए BSE का आपके पास Degree होना चाहिए अगर आप GNM Candidate है तो आपके पास Experience Certificate है वो 50 Bedded का वो भी होना चाहिए क्योंकि देली एम से वो 10 साल बाद भी आपका जो क्रोस वेरिफाई है वो करवा सकती है तो कुछ के एक कंडिडेट ये सोचने है कि भाई फरजी लगा के और मैं जोइनिंग ले लूँ तो ये ऐसा इंस्टूट है ये 10 साल बाद 15 साल बाद 20 साल बाद भी क्रोस वेरिफाई करवा सकता है ये देली एम से की खाशियत है पांच सा अभी एक कंडिडेट है जिन्होंने फरजी लगा के किया था और 5 साल हो गया था उसको जोब करते विए 5 साल बाद अब उसको हटा दिया गया है अब वो केश लड़ रहा है इस सीज के पीछे तो ये सभी ही ऐसी कंडिशन अराईजी ना हो क्योंकि अभी जैसे आप फ्रेसर हो तो आप मेहनत कंटिन्यू करते रहो अगर आपके पास डिगरी ओना चाहिए अगर आपके पास डिगरी प्रो विजिनल डिगरी होती है वो 6 मन तक वैलिड होती है 6 मन के बाद में वो कोई फाइदा नहीं होता इसके लिए आपके पास जो degree होती है man degree जो university से आती है जिसको अपन English version degree भी एक होती है एक Hindi version degree भी होती है तो वो कोई सी भी degree हो वो यहाँ पर आपको चलेगी क्या दोडेगी वो degree आपके पास होनी चाहिए next आता है आपके पास registration certificate होना चाहिए उसके अलावा अगर अपन बात करें तो pen card और other card होना चाहिए और अलग अब बात करें तो आपके पास cash certificate और domicile certificate यह दोनों चीज़ भी आपके पास होना चाहिए तो यह aims की जो अगर vacancy की बात करें तो aims की जो vacancy है वो है central government की vacancy तो central level की vacancy है तो आपके पास जो cash certificate है वो भी आपके पास central level का होना चीए state level का इसमें cash certificate है वो नहीं चलेगा यह important बात है अगर आप वेकंसी देख रहे हो तो आपके पास central level का ही cash certificate होना चीए जैसे हैसे हैस्टी, हैस्टी, ओबीसी और EWS candidate अगर आपके पास ph category से हो तो ph का भी आपके पास certificate होना compulsory तो यह तो हो गई documents की बात में आपके पास सारे documents आपके पास होने चीए अब इसमें बात यह आती है अगर मानलो आप वहाँ पर document verification करवा रहे हो और उस time पे आपके पास कोई भी documents नहीं है तो आप क्या करोगे उसके लिए आपको करना क्या होगा एक application लिखनी है administrative office के नाम से और उसके अंदर आपको self declaration आपको दे देना है उसके अंदर आपको one month का time आपने जैसे की ले लिया कि मैं एक मेने के अंदर मेरा यह document है वो आपको यहाँ पर जमा करवा दूँगा उसमें आपका आपका जो rank है आपका जो roll number है आपका नाम है वो सभी उसके अंदर mention कर देना है application में और documents के साथ में वहाँ पर जमा करवा देना है कोई भी दिक्कत नहीं आएगी आप इसके अंदर declaration लेके ले सकते हो कोई भी issue नहीं होगा बस issue यह होगा कि जैसे आपने join कर लिया जब तक आप documents नहीं जमा करवाओगे तब तक आपकी जो salary है वो रुक जाएगी salary रुक जाएगी वो फिर एक साथ वो पूरी salary बाद में दी जाएगी आपको next important आता है INC verification क्या है तो इसके ओपर थोड़ी शी बात बता दू INC verification यह इसलिए अब आपसे करवाने लग गई पहले क्या था कि aims है वो जैसे कि अगर आपके पास DNC कब जुरूत होती है अगर आपने daily aims को आपने choose कर लिया तो आपको आपको दिल्ली aims को prefer करते हो तो आपके पास DNC और INC verification यह दोनों होना चाहिए अगर आप other than aims choose करते हो तो आपको DNC की कोई जरूत नहीं होगी आपको INC verification की भी कोई जरूरत नहीं होगी अब अपन बात करें INC verification क्या है INC verification यह होता है जिस दिन से आप college के अंदर admission लेते हो जिस दिन आपने college के अंदर admission लिया और जिस दिन आपने college को pass out किया आपका steady period की बात बता रहा हूँ आपको जिस दिन आपने college में admission लिया और जिस दिन आपने college को pass out किया उस दोनों के बीच के time के अंदर क्या आपकी college INC से approval थी इस चीज को approval लेने के लिए आपको एक forum आये अब आपको apply करना होगा उसके लिए आपको 500 रुपए के DD है वो जमा करवानी होगी अभी जैसे lockdown के time पे उन्होंने एक notice निकाला था और उसके अंदर बताया गया था मैं आपको एक notice दिखा देता हूँ ये एक notice निकाला गया था इस notice के अंदर ये था कि आपको अगर college जो verification चीए INC certificate के लिए तो आपको करना क्या होगा कि 500 रुपए का आपको DD बनवाना होगा और DD बनवाने के बाद में आपको एक email ID दी हुई है उस email के उपर आपको send कर देना होगा फिर उसके बाद में INC से जो भी information होगी वो आपको within 7 days के अंदर आपकी जो email address जो आप दोगे application के अंदर उसके अंदर आपको भेज दे जाएगे उसके बाद में बाद में आपके साथ क्या होगा जो भी आपका जो certificate होगा जो INC approval का वो आपको जो आप जो address वहाँ पर दोगे उस address के उपर आपको send कर दिया जाएगा एक माँ आपको तो यह जो process थी यह only for COVID-19 pandemic के time के time पे थी और यह email address उन्होंने दी हुई थी बाकि जो अगर अपन बात करते हैं तो वहाँ पर अपन direct जाके भी इस process को अपन करवा सकते हैं वहाँ पर भी एक application लगती है और उसके बाद में आपको पूरे detail वहाँ पर application में fill up कर देनी पड़ती है जिसके बाद में आपको 7 दिन के अंदर आपकी email के उपर आजाता है notice और आपको जो physical है जो certificate है वह आपके जो address जो आपको देके आते हो उसके उपर आपके पास पहुँच जाता है तो यह आपको जब ही जुरूत पड़ती है अगर आप उस टेम पे dailyms को choose करते हो तो dailyms जब पहले क्या करती थी dailyms की खुद ही जो registration है वो change करवाती थी other state से जो registration था other nursing council से उनको dnc के अंदर convert करवाने के लिए dailyms खुद ही करती थी उस टेम पे कुछे candidate की क्या थी की college थी वो verify नहीं हो पारी थी जिसकी वज़े से dailyms को problem जो थी वो face करना पड़ा इस वज़े से अब वो क्या करता है कि जो candidate होते हैं उनी से ही inc verification ले ले लेता है और inc verification लेने के बाद में आपको ही dnc करवाना पड़ता है पहले dailyms खुद करवाती थी अब candidate है वो खुदी dnc convert करवाएगा और उसके लिए dnc convert करवाने के लिए आपको inc verification जरूरी होता है बस dnc convert करवाने के लिए inc की जरूरत होती है और बाके किसी चीज़ में भी इसकी जरूरत नहीं होती नेक्स्ट अपन बात करते हैं medical examination की medical examination के अंदर आता है eye test eye test के अंदर most important के अगर बात करें तो इसमें आता है istiara test istiara test है वो color vision के लिए करते हैं अगर इसके अंदर अगर आप जो है जो test है अगर आपका किया गया और उसके अंदर आपने इसको complete नहीं किया तो यहाँ पर आपको deselect कर दिया जाएगा और आपको यहाँ पर joining नहीं दी जाएगी और बांकि अगर किसी भी medical examination के अंदर आप फैल हो गए तो आप चल जाएगा लेकिन इस 4 टेस्ट के अंदर अगर problem आती है तो आपको वहाँ पर select नहीं किया जाता next है इसमें ECG, X-ray, blood test और physical examination भी किया जाता है ECG normal होती है extra normal होता है और blood test है जिसमें CVC बगरा होता है जो बिल्कुल एक normal process है physical examination के अंदर inguinal hernia देखा जाता है और hydrosil है ये दोनों physical examination किये जाते है next है अपन बात करते हैं extension की तो extension है वो कितने मंद तक ले सकते हैं तो अगर आपके पास कोई specific region है तो उसके तहट आप 3-3 मंद का extension ले सकते हैं अगर आपको और भी ज़्यादा extension की जुरूत होती है तो आपको कोई न कोई specific region वहाँ पर देना होगा application आपको देनी होगी उसके बाद में आप वहाँ से extension ले सकते हैं बस यहीं था इस वीडियो के अंदर फिर भी अगर आपको कोई सवाल जवाब हो तो आप हमारे को telegram group के अंदर जोहन करके और वहाँ पर direct हमसे पूछ सकते हैं या फिर आप comment करके हमसे पूछ सकते हैं comment क्या है कि ज़्यादा हो जाते हैं इसकी वज़े से हरे comment का reply नहीं हो पाता है अगर आप telegram पे अगर कोई भी सवाल है आपका किसी भी परकार का direct telegram पे message करें link वीडियो को description में या फिर telegram में search बार में आप search कर सकते हैं nurse stage hub वहाँ पर आपका मिल जाएगा और direct मेरे को search करना है तो आपको मैं वहाँ पर भी मिल जाओंगा direct आप मेरे को message कर सकते हो या फिर आप हमारे group में जुट सकते हो कोई भी information होगी आपको वहाँ पर दे दी चाहेगी thank you और ज़्यादा से ज़्यादा इस video को share कर दो आपके जितने भी दोस्ते हैं सभी दोस्तों के पास और चैनल को नए हो तो subscribe कर लो और इस video को like कर दो thank you